Hello friend, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बैंकिंग सेक्टर की दिग्गज बैंक यानी HDFC bank के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स आ चुके हैं और जो रिजल्ट्स आए हैं वो भी ज़बरदस्त रिजल्ट्स देखने को मिल रहा है। तो रिजल्ट्स के ऊपर हम पूरा बारीकी से एनालिसिस करेंगे और रिजल्ट्स के चलते मंडे को यानी सोमवार को किस तरह के लेवल और टारगेट आ सकते हैं और आगे किस तरह का मोमेंटम रह सकता है, उन सभी बातों के ऊपर हम पूरा एनालिसिस करेंगे चार्ट के ऊपर और रिजल्ट्स के बारे में पूरी डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना बिल्कुल ना भूलें। देखा जाए तो फ्राइडे के दिन जो क्लोजिंग देखने को मिली वो ऑलमोस्ट हमें फ्लैट ही क्लोजिंग देखने को मिली, कहीं ना कहीं इंतजार था क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स का। तो फाइनली क्वार्टर थ्री का रिजल्ट्स आ चुका है। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम मनी कंट्रोल की वेबसाइट के ऊपर आए हैं और यहाँ पे जो क्वार्टर थ्री की हाईलाइट निकल के आई है HDFC banks के रिजल्ट्स की, वो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं। क्वार्टर थ्री में नेट प्रॉफिट में तकरीबन 18% का हमें जंप देखने को मिल रहा है। तकरीबन आठ हज़ार सात सौ अट्ठावन करोड़ का प्रॉफिट हुआ है HDFC bank को क्वार्टर थ्री में, जो कि एसेट क्वालिटी में सिग्निफिकेंटली हमें इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो हम रिजल्ट्स को थोड़ा विस्तार से देखते हैं। तो मैं पेज को थोड़ा स्क्रॉल करता हूं और जैसा कि यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं जो अनुमान था नेट प्रॉफिट का वो कितना था, वो तकरीबन आठ हज़ार दो सौ चौंसठ करोड़ का मार्केट को एक्सपेक्ट था कि उतना प्रॉफिट आएगा, लेकिन यहाँ पे दोस्तों आठ हज़ार सात सौ अट्ठावन करोड़ का प्रॉफिट आया, तो मार्केट के अनुमान से हमें ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे अगर हम नेट इंटरेस्ट की बात करें तो आपको पता ही होगा कि बैंक का जो सबसे ज़्यादा इनकम जनरेट होती है वो इंटरेस्ट में से इनकम जनरेट होती है। तो इस क्वार्टर की अगर हम बात करें तो तकरीबन सोलह हज़ार तीन सौ सत्तर करोड़ का हमें नेट इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तकरीबन पंद्रह परसेंट का हमें यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिल रहा है। और अगर हम लोन बुक की बात करें तो लोन में भी तकरीबन पंद्रह पॉइंट सिक्स परसेंट का ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर मैं लोन बुक की बात करूँ तो जैसा मैंने आपको बताया पंद्रह पॉइंट सिक्स परसेंट का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे जो टोटल लोन बुक निकल के आ रहा है HDFC bank का वो दस पॉइंट बयासी लाख करोड़ का लोन बुक हो चुका है HDFC bank का। और यहाँ पे अगर हम डिपॉजिट्स की बात करें तो डिपॉजिट में ईयर वन ईयर बेसिस पे तकरीबन उन्नीस पॉइंट वन परसेंट का हमें ग्रोथ देखने को मिल रहा है ईयर वन ईयर बेसिस पे, जो कि तकरीबन बारह पॉइंट इकहत्तर लाख करोड़ का डिपॉजिट क्वार्टर एंड दिसंबर तक हमें देखने को मिल रहा है। तो ज़बरदस्त हमें इम्प्रूवमेंट देखने को मिल रहा है लोन बुक में और डिपॉजिट में। और यहाँ पे अगर हम करंट एंड सेविंग अकाउंट की बात करें तो यहाँ पे भी हमें ज़बरदस्त जंप आता हुआ देखने को मिल रहा है करंट एंड सेविंग अकाउंट में, जो कि आप देख सकते हैं क्वार्टर थ्री में 40.3 परसेंट और पिछले साल 39.5 परसेंट। तो यहाँ पे हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तकरीबन 4.5 परसेंट का हमें जंप देखने को मिल रहा है। और क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस पे देखें तो तकरीबन 41.6 परसेंट यानी क्वार्टर टू में था। तो यहाँ पे हमें क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे भी तकरीबन 1.4 परसेंट का जंप देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर करंट एंड सेविंग अकाउंट में हमें ज़बरदस्त ग्रोथ होता हुआ HDFC bank में देखने को मिल रहा है। तो ज़बरदस्त यहाँ पे हमें रिजल्ट्स देखने को मिल रहे हैं HDFC banks के और इस रिजल्ट्स के चलते आपको मंडे को बहुत ही बढ़िया मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो किस तरह के लेवल और टारगेट आ सकते हैं मंडे को, उसके ऊपर एनालिसिस करते हैं। उससे पहले हम फ्राइडे के दिन के कारोबार का सिचुएशन कैसा रहा था उसके ऊपर एक नज़र करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हम एनएसई की वेबसाइट के ऊपर आए हैं और यहाँ पे मैंने HDFC bank को सर्च करके रखा हुआ है। फ्राइडे के दिन के कारोबार की सिचुएशन की बात करें तो तकरीबन फ्लैट ही क्लोजिंग देखने को मिली। प्रीवियस क्लोजिंग हुई थी वो चौदह सौ अड़सठ रुपये पचहत्तर पैसे पे प्रीवियस क्लोजिंग हुई थी और जो ओपनिंग देखने को मिली वो चौदह सौ सत्तर रुपये के आसपास ओपनिंग देखने को मिले। हाई बनाया और चौदह सौ इकहत्तर रुपये बासठ पैसे का हाई बनाया और लो की बात करें तो चौदह सौ पैंतालीस रुपये तक हमें लुढ़कता हुआ HDFC bank नजर आया था। अच्छी खासी हमें गिरावट देखने को मिली थी और फाइनली जो क्लोजिंग देखने को मिली और चौदह सौ छियासठ रुपये बासठ पैसे के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली। तो ऑलमोस्ट जहाँ पे हमें ओपनिंग देखने को मिली थी उसके आसपास ही हमें क्लोजिंग देखने को मिली थी। और डबल परसेंटेज की बात करें तो जो क्वांटिटी ट्रेड हुई वो तकरीबन सत्तर लाख बयासी हज़ार क्वांटिटी हमें ट्रेड होती हुई देखने को मिली, जिसमें से डबल क्वांटिटी की बात करें तो सत्ताईस लाख तिहत्तर हज़ार क्वांटिटी हमें डबल क्वांटिटी देखने को मिल रही है। डबल परसेंटेज निकल के आ रहे हो तकरीबन 39 परसेंट के आसपास के डबल परसेंटेज देखने को मिल रहा है। तो खरीदारी तो ज़बरदस्त होती हुई देखने को मिल रही है। अच्छा खासा खरीदारी हमें फ्राइडे के दिन देखने को मिला था दोस्तों। तो कहीं ना कहीं उम्मीद था मार्केट को कि जो रिजल्ट्स आएगा वो अच्छा आएगा, तो इसके चलते यहाँ पे हमें अच्छी खासी खरीदारी भी होती हुई देखने को मिल रही है। और देखा जाए तो जिस तरह से HDFC bank के रिजल्ट्स आए थे तो बाकी बैंकों के भी अच्छे रिजल्ट्स आने की काफ़ी ज़्यादा हाई संभावना है दोस्तों। तो आपको बैंक निफ्टी में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकती है आने वाले दिनों में। अब हम एक चार्ट के ऊपर नज़र करते हैं और देखते हैं कि नेक्स्ट किस तरह के लेवल और टारगेट हमें HDFC bank में देखने को मिल सकता है। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम zerodha के प्लेटफॉर्म के ऊपर आए हैं और यहाँ पे मैंने HDFC bank का चार्ट ओपन किया हुआ है और ये चार्ट मैंने यहाँ पे वन डे के टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे मैंने कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी है जिसके माध्यम से हम जानने की कोशिश करते हैं कि मंडे को किस तरह के लेवल और टारगेट आ सकते हैं और नेक्स्ट किस तरह के लेवल और टारगेट हमें HDFC bank में देखने को मिल सकता है। फ्राइडे के दिन क्लोजिंग देखने को मिली और चौदह सौ छियासठ रुपये के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली। और यहाँ पे देखा जाए दोस्तों तो जो हाई बनाया था रिसेंटली वो तकरीबन पंद्रह सौ रुपये के आसपास का HDFC bank ने हाई बनाया था। और यहाँ पे जिस तरह से हमें तेज़ी देखने को मिली थी पिछले दिनों, वो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट से पहले की अच्छी खासी तेज़ी थी। और अब दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे तो जिस तरह से रिजल्ट्स निकल गया है तो हो सकता है आपको फिर से अगर दोस्तों पंद्रह सौ के ऊपर HDFC bank निकलता है तो फिर यहाँ पे आपको एक न्यू हाई देखने को मिल सकता है। लेकिन दोस्तों अगर इस हाई को नहीं तो ब्रेक करता है तो फिर आपको HDFC बैंक यहाँ से देखा जाए तो नीचे के लेवल पे जो सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है वो चौदह सौ पैंतालीस रुपये का सपोर्ट लेवल है। अगर इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करता है तो उसके नीचे तेरह सौ छियासठ रुपये का, जो कि आप देख सकते हैं ये अच्छा खासा सपोर्ट लेवल है और काफ़ी टाइम तक इसी सपोर्ट के आसपास हमें कहीं ना कहीं सपोर्ट लेता हुआ HDFC bank नजर आया था और ऊपर के लेवल पे अच्छा खासा रजिस्टेंस लेवल था, लेकिन इस रजिस्टेंस लेवल को ब्रेक किया तो वही रजिस्टेंस लेवल आपको एज सपोर्ट की तरह यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये भी एक अच्छा खासा सपोर्ट लेवल है और ये भी एक अच्छा खासा सपोर्ट लेवल है। ऊपर के लेवल पे दो बढ़िया सपोर्ट लेवल है। अगर यहाँ पे दोस्तों किसी भी तरह की कोई गिरावट आती है तो खरीदारी करनी चाहिए आपको, वो भी लॉन्ग टाइम फ्रेम पे खरीदारी करनी चाहिए। और यहाँ पे आप अपना स्टॉप लॉस ले सकते हैं, तकरीबन तेरह सौ पचास रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस के साथ अपनी पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं HDFC bank में। अगर इस सपोर्ट को फिर ब्रेक किया तो फिर यहाँ पे आपको एक भारी गिरावट देखने को मिल सकती है और यहाँ पे जो लुढ़क सकता है HDFC bank वो तकरीबन बारह सौ पचास तक लुढ़कता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि उसके बाद यहाँ पे एक सपोर्ट निकल के आ रहा है, लेकिन ये अपने आप में काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। तो मेरी राय रहेगी कि इस सपोर्ट लेवल के नीचे आप अपना एसएल के साथ इसमें HDFC bank में पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं। ठीक है, इन लेवल को आपको वॉच आउट करना है और जैसा मैंने आपको बताया पंद्रह सौ के ऊपर निकलता है तो फिर आपको एक न्यू हाई देखने को मिल सकता है। और जिस तरह से रिजल्ट्स निकल गया है, मार्केट को जो उम्मीद था उससे बढ़िया ही रिजल्ट्स आया है, तो फिर यहाँ पे एक और तेज़ी आपको देखने को मिल सकती है और निफ्टी में भी आपको एक बढ़िया तेज़ी मंडे को देखने को मिल सकता है। तो इन लेवल को आप वॉच आउट कीजिए और आप अपना भी एनालिसिस कीजिए, उसके बाद ही दोस्तों पोजीशन बनाइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले और चैनल पे नया है तो ऐसी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप zerodha में अपना अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप zerodha में भी अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you again for watching this video.